हेलो गाइस, मैं मनीष और आप सब देख रहे हैं Winsome Edu Classes. आज की इस वीडियो में हम सब UP D.EL.ED 2nd Semester की जो इंग्लिश की परीक्षा होने वाली है उसके बारे में पढ़ेंगे और ये टारगेटेड वीडियो है। इसमें हम एक topic methods of language teaching के बारे में पढ़ने वाले हैं और इस टॉपिक के अंदर तीन सब टॉपिक्स जो the grammar translation method, direct method और सिचुएशनल अप्रोच, इन्हीं तीनों के बारे में आज की इस वीडियो में मैं डिस्कस करने वाला हूं। अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर।
गाइस, जो हमारे सामने पहला मेथड है उसका नाम है द ग्रामर ट्रांसलेशन मेथड। ठीक है, तो the grammar translation method is not new, यह जो है कोई नया मेथड नहीं है। It has had different names, इसके जो है बहुत सारे पुराने नाम से रह चुके थे, but it has been used by language teachers for many years. जो भाषा सिखाने वाले टीचर्स, लैंग्वेज टीचर्स, मतलब इंग्लिश हिंदी सब्जेक्ट पढ़ाने वाले टीचर्स जो है इस मेथड का यूज़ करते आ रहे हैं। अर्लियर इन दिस सेंचुरी, इस शताब्दी में this method was used for the purpose, इसका किस उद्देश्य के लिए हुआ करता था, for helping students read and appreciate foreign language literature. ठीक है, तो जितने भी फॉरेन लैंग्वेज अर्थात विदेशी भाषा के साहित्य होते हैं उसको पढ़ाने और अप्रिसिएट करने के उद्देश्य से ही ग्रामर ट्रांसलेशन मेथड का उपयोग किया जाता है प्रेजेंट टाइम में। उसके बाद it was also hoped that through the study of the grammar of the target language students would become more familiar with the with the grammar of their native language. अभी ग्रामर, इसका उद्देश्य एक और क्या था, एक और होप किया गया कि grammar of the target language. ठीक है, जैसे अंग्रेजी सब विषय पढ़ाते समय इंग्लिश विषय का ग्रामर को जब हम टारगेट करते हैं तो स्टूडेंट जो है अपने नेटिव लैंग्वेज से, उनके नेटिव लैंग्वेज से भी ज़्यादा क्या फेमिलियर हो जाते हैं, उससे अधिक उनकी जान पहचान हो जाती है। That is familiarity would help them speak and write their native language better. और इसी वजह से, क्योंकि उनकी अपने खुद की भाषा से अधिक जान पहचान हो जाती है, तो उस भाषा को बोलने और लिखने में उन्हें जो है सुविधा मिलती है। Finally it was thought that foreign language learning would help students grow intellectually. It was recognised that students would probably never use the target language. इसका उद्देश्य मेन आप समझ ही गए होंगे कि नेटिव लैंग्वेज को समझाने में भी काम हो सकता था और फॉरेन लैंग्वेज को भी समझाने में इसका हम सब यूज कर सकते थे। ठीक, आगे है in the grammar translation method the primary skills to be developed are reading and writing. ठीक है, तो यहाँ से एक क्वेश्चन बन सकता है, जो ग्रामर ट्रांसलेशन मेथड में प्राइमरी स्किल्स जो है रीडिंग और राइटिंग के डेवलपमेंट पे ध्यान दिया जाता था। It is attention is giving to speaking and listening, और थोड़ा बहुत ध्यान किसको दिया जाता है, स्पीकिंग और लिसनिंग। तो ठीक है, क्वेश्चन यहाँ से बन सकता है कि रीडिंग और राइटिंग के वो ही और ग्रामर ट्रांसलेशन मेथड में प्राइमरी इसी को डेवलप किया जाता था, स्पीकिंग और लिसनिंग को थोड़ा कम दिया गया, उद्देश्य उसमें दिया जाता था। The teacher is the authority in the classroom. Classroom का अथॉरिटी किसके पास रहता था? तो वो अथॉरिटी जो है टीचर के पास रहता था। Learning is facilitated through attention of similarities between the target language and the native language. जैसे कि एक कक्षा में पढ़ाया जा रहा है, टारगेट लैंग्वेज इंग्लिश है और उनकी नेटिव लैंग्वेज जो हिंदी है, तो इसमें जो है इंग्लिश और हिंदी में जितनी भी समानताएँ होती हैं, सिमिलरिटीज होती हैं, उसी को अटेंशन उसी को दिया जाता है कि उन्हीं के माध्यम से ही सिखाया जाता है। It is important for students to learn about the form of the target language. Deductive application of an explicit grammar rule is useful pedagogical technique. Language learning provides good mental exercise. ठीक है, ये इसका अप्रोच कैसा होता है, डिडक्टिव अप्रोच इसमें यूज़ किया जाता है और लैंग्वेज लर्न करने से जो है अच्छा मेंटल एक्सरसाइज भी हो जाता है। Student should be conscious of the grammatical rules of the target language. तो टारगेट लैंग्वेज जितने भी ग्रामेटिकल रूल्स होते हैं उसी के बारे में जो है स्टूडेंट जो है कॉन्शियस रहते हैं, मतलब उनका ध्यान जो है टारगेट लैंग्वेज के ग्रामर के रूल पर ही डिपेंड करता है। Whenever possible verb conjugations and other grammatical paradigm should be committed to memory. इस प्रकार जो है ग्रामर ट्रांसलेशन मेथड का प्रयोग करके हम सब जो है और एक फॉरेन लैंग्वेज को और उनके नेटिव लैंग्वेज के बीच में सिमिलरिटीज़ को स्थापना करते स्थापित करते हैं और स्टूडेंट को जो है टारगेट लैंग्वेज को पढ़ाया जाता है। तो ये हमारा जो पहला जो, जो मेथड होता है द ग्रामर ट्रांसलेशन मेथड, उसके बारे में ये सारी डिटेल्स थी। दूसरा मेथड जो हमारे बुक में है वो है द डायरेक्ट मेथड। ठीक है, डायरेक्ट मेथड भी जो है ग्रामर ट्रांसलेशन मेथड की तरह कोई नया मेथड नहीं है, ये भी बहुत पुराना मेथड है। It principles have been applied by language teachers for many years. बहुत सालों से लैंग्वेज टीचर इसका यूज करते आ रहे हैं। ठीक है, ठीक है। Since the grammar translation method was not very effective in preparing student to use the target language communicatively, जो है ग्रामर ट्रांसलेशन मेथड जो है अच्छा इफेक्टिव जो था, अच्छी तरह से इफेक्ट नहीं डाल पाया, इसलिए डायरेक्ट मेथड को जो है लाना पड़ा और इसी वजह से डायरेक्ट मेथड जो है पॉपुलर हो जाता है। The direct method has one very basic rule. इसका बेसिक रूल क्या होता है? नो ट्रांसलेशन इज अलाउड। अर्थात अगर मैं आपको इंग्लिश पढ़ा रहा हूँ तो मैं इंग्लिश के चीज़ों को इंग्लिश के चीज़ों को एक्सप्लेन करने के लिए इंग्लिश का ही उपयोग करूँ, ट्रांसलेशन उसका ना करूँ। In fact the grammar method receives its name from direct method receives its name from the fact that meaning is to be connected directly with the target language. जैसे कि अगर आपको एप्पल के बारे में समझाना हो तो आप एप्पल को सेव ना करके उसे टारगेट लैंग्वेज के ही फॉर्म में आपको समझाना पड़ेगा, उसके हम ट्रांसलेशन यहाँ पे अलाउ नहीं होता डायरेक्ट मेथड में।
Without going through the process of the beginning of language instruction, however, the reading skill will be developed through practice with speaking. ठीक है, तो इससे जो है आपके दो चीज़ें डेवलप हो सकते हैं, एक रीडिंग स्किल डेवलप हो जाएगा और दूसरा जो है स्पीकिंग स्किल जो है डेवलप होता है। Language is primary speech, culture consist of more than the fine arts. ठीक है, इसमें फाइन आर्ट्स को भी जो है जगह दिया जाता है। आगे ढेर सारी चीज़ें हैं और यहाँ बताया गया नेटिव लैंग्वेज भी जो है, नेटिव लैंग्वेज का उपयोग जो है क्लासरूम में बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। इसका मतलब क्या हुआ, अंग्रेजी अगर आपकी टारगेट लैंग्वेज है, आप अंग्रेजी पढ़ाना चाह रहे हैं तो क्लासरूम में जो भी भाषा यूज होनी है वो सिर्फ अंग्रेजी ही यूज होनी है। नेटिव लैंग्वेज का यूज जो है डायरेक्ट मेथड में हम सब नहीं करते हैं। The teacher should demonstrate not explain और ट्रांसलेट। टीचर को सिर्फ डेमोन्स्ट्रेट करना चाहिए, ना कि उसको एक्सप्लेन और ना ही उसे ट्रांसलेट करना चाहिए। It is desirable that students make a direct association between the target language and meaning. ठीक, यहाँ पर स्टूडेंट को समझना चाहिए, खुद डायरेक्ट एसोसिएट करें उस चीज़ को, खुद से समझे उस टारगेट लैंग्वेज के शब्द और उसके मीनिंग के बारे में, बिना उसकी हिंदी को जाने या उसके ट्रांसलेशन को समझे। Vocabulary is acquired more naturally if students use in full sentences. तो इसके समझने के आपको वोकेब की भी आवश्यकता बहुत ज़्यादा होगी। Rather memorising word list. The purpose of language learning is communication. Direct method में लैंग्वेज लर्निंग का पर्पस क्या होगा, कम्युनिकेशन होना चाहिए। और उसके आगे दिया गया pronunciation should be worked on right form of the beginning. Pronunciation को जो है लैंग्वेज शुरुआत में ही बताना चाहिए। Self correction facilities language learning lesson should contain some conversational activity, some opportunity for student to use language in real context. और कुछ इसमें पाठ जो लेसन्स कुछ इस प्रकार से बनाया जाना चाहिए, उसको पढ़ने के बाद स्टूडेंट जो है उनको ऐसा मौका मिले, अपॉर्चुनिटीज़ मिले कि उस भाषा का वो रियल कॉन्टेक्स्ट रियल लाइफ में भी यूज किया सके। Student should be encourage to speak as much as possible. Students को जो है ज़्यादा से ज़्यादा बोलने पर जोर देना चाहिए, ना कि लिखने और रटने पर। Grammar should be taught inductively. इसमें जो है ग्रामर कैसे इंडक्टिव मेथड से सिखाना चाहिए। There are never be an explicit grammar rule given. इसमें कभी भी ग्रामर के नियम नहीं देते हैं। Writing is an important skill to be developed from the beginning of the language. ठीक है, आप सब जानते होंगे चार स्किल होते हैं, उसे हम L S R W, listening, speaking, reading and writing. यही चार जो है, चार जो है बेसिक स्किल्स होते हैं जो कि लैंग्वेज लर्निंग में बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। The syllabus is based on situations और टॉपिक। सिलेबस कैसा होना चाहिए, क्योंकि सिचुएशंस और टॉपिक पर बेस्ड हो, not usually on linguistic structure. ठीक है, स्ट्रक्चर जो है सिचुएशन के बेस्ड होना चाहिए, ना कि लिंग्विस्टिक स्ट्रक्चर में इस भाषाई आधार पर नहीं होना चाहिए। Learning another language also involves learning how speakers of the language live. और इसमें क्या बताया गया, दूसरी भाषा को सीखने में क्या ये भी बता सिखाना चाहिए कि उस भाषा के बोलने वाले लोग किस प्रकार से लिव करते हैं। ठीक है, तो जो ट्रांसलेशन ग्रामर मेथड था और डायरेक्ट मेथड था, ये मैंने आपको बता दिया। और डायरेक्ट मेथड में सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ क्या होती है, ट्रांसलेशन जो है वो ट्रांसलेशन आपको नहीं करना है, ट्रांसलेशन में अलाउ ही नहीं होता है। और टीचिंग, अ, ट्रांसलेशन ग्रामर मेथड में, अ, ग्रामेटिकल रूल्स को ही हम सब ज़्यादा पढ़ाना चाहते हैं, ठीक है। अगला हमारा जो मेथड या अप्रोच कर सकते हैं वो है द स्ट्रक्चरल अप्रोच। इसके बारे में हम देखते हैं। The structural approach which consist of selecting and grading the structures of a language rather than the words, ठीक है। स्ट्रक्चर अप्रोच नाम से स्ट्रक मीन्स क्या होता है, निर्माण करना ना। तो इसका बता क्या रहा है कि इसमें सिलेक्ट करना है और ग्रेड करना है लैंग्वेज को। इसमें वर्ड्स पे ज़्यादा फोकस न देकर सेंटेंस और पैटर्न्स पे जो है फोकस किया जाता है। अर्थात हमको यहाँ एप्पल नहीं सिखाना है, एप्पल से हम क्या उसका यूज कर सकते हैं, यहाँ पर हमें ये सिखाना रहता है द स्ट्रक्चरल अप्रोच में। Of course words are also selected and graded, but the main emphasis is put on teaching the students a command of the structures, ठीक है। यहाँ पे स्ट्रक्चर्स सिखाने पर ही ज़्यादा यहाँ पे क्या जोर दिया जाता है, ना कि वर्ड्स को सिखाने पर। एक बार वो सब जो है पैटर्न को फ्रेम करना समझ जाए, once they know their frames और pattern, they can fit words into them easily. वे जो है वर्ड्स को उसमें आसानी से फिट कर सकते हैं। For instance once they know the pattern if had been dot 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 I N G would have etcetera करके, मतलब वो पैटर्न को बस आपको उनको समझाना रहता है स्ट्रक्चर अप्रोच में, बाकी काम वो कर सकते हैं। They can easily learn words to put in the blanks and brackets, but if they only know list of word, पर अगर वो सिर्फ वर्ड के लिस्ट को ही जानते होंगे, they can not possibly speak, वो बोल नहीं पाएंगे, अंडरस्टैंड नहीं कर पाएंगे, पढ़ नहीं पाएंगे और उस सेंटेंस को राइट नहीं कर पाएंगे। Strictly speaking is, uh, the structure approach should deal not only with sentence pattern, ये जो है सिर्फ पैटर्न के साथ ही डील नहीं करता है, ठीक है, but also with such thing as the sound pattern of the language, ठीक है। यहाँ पे साउंड पैटर्न्स पर भी ये ध्यान देता है। जैसे कि, अ, जैसे मैं आपको एक सिंपल सा एक स्ट्रक्चर समझा देता हूँ, अगर फिर उसमें एक शब्द आपने देखा होगा एच ओ यू आर, ठीक है, पर यहाँ एच जो है साइलेंट रहता है, इसे पढ़ते तो हम सब आवर है, पर होना चाहिए हावर। इसी प्रकार इसमें साउंड पैटर्न पर ही ये ज़्यादा क्या करता है, साउंड पैटर्न पर भी यहाँ देखिए फोनोलॉजिकल स्ट्रक्चर बताया गया है, तो साउंड पैटर्न मीन्स किससे उसका उच्चारण किया जाए उस पर भी जो है ये फो-, अ, फोर्स देता है। The patterns of word, how they are built up from smaller pieces और मॉर्फोलॉजिकल स्ट्रक्चर्स, ठीक है। जो वर्ड्स, अब यहाँ पे किसकी किसकी बात हुई, तो सेंटेंस की बात हुई, उसके बाद साउंड पैटर्न की बात हो रही है, अब जो यहाँ पर वर्ड की बात हो रही है कि वर्ड का निर्माण कैसे होता है, वे छोटे-छोटे मॉर्फोन्स से मिलकर अर्थात ए बी सी डी से मिलकर जो है सेंटेंस किस प्रकार से, अ, बनाए जाते हैं। Different meaning of word and pattern and items, all this should be selected and graded. ठीक है, अलग-अलग प्रकार के वर्ड, पैटर्न, आइटम्स का ही हम सब इसमें ज़्यादा यूज करते हैं स्ट्रक्चर अप्रोच में। The structure approach is not a method of teaching. यह टीचिंग करने का एक मेथड ना होगा, क्या है, एक अप्रोच है। Any method can be used with it. जैसे अगर आप स्ट्रक्चर अप्रोच एक अप्रोच के अंतर्गत ही एक मेथड आता है तो आप इस अप्रोच के साथ साथ डायरेक्ट मेथड का भी यूज कर सकते हैं और ग्रामर ट्रांसलेशन मेथड का भी यूज कर सकते हैं। इसमें बस आपको करना क्या है, स्ट्रक्चर्स को आपको जो सिलेक्ट करवाना है उसे ग्रेड करवाना है और उसके बाद यहाँ देखिए दिखा हुआ है कि once the structures have been selected and graded it would be possible to teach them by grammar and translation method और बाय द डायरेक्ट मेथड, या आप कोई सा भी मेथड जानते हो उसके माध्यम से आप उनको टीच कर सकते हैं। बस एक परफेक्ट, अ, क्या ढेर सारे स्ट्रक्चर्स उनके पास होने चाहिए कि हमें इन्हीं इन्हीं स्ट्रक्चर के आधार पे पढ़ना है, तो ये मेथड जो है काफ़ी ही यूजफुल मेथड साबित हो सकता है। ठीक है, आगे है यहाँ पे यूज और यहाँ पे लिमिटेशंस क्या हो सकते हैं इसके स्ट्रक्चर अप्रोच के। Now that we know that structure approach is and also what is not. अब हम जान गए कि अब स्ट्रक्चर अप्रोच क्या है और क्या नहीं है। We can examine it to see how far it is fits into our aims and mean. अभी हमारे उद्देश्यों को कितना परिपूर्ण करता है हम यहाँ पे देखते हैं। The mere selection and grading of structures will not solve the problem we have. हमारे पास जितनी भी समस्याएँ हैं सिर्फ, अ, सिलेक्शन और ग्रेडिंग स्ट्रक्चर को चुनना और उसके ग्रेड करने से ही वो सब खत्म नहीं होने वाला है। It will help us to prepare materials for the teacher. ये जो है टीचर्स के लिए ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है because it will help us to take one thing at a time, क्योंकि ये जो है एक समय पर एक ही चीज़ को लेने की करती है। To have the easier things before and more difficult ones after. ठीक है, तो पहले हम आसान चीज़ों को लेंगे उसके बाद ही कठिन चीज़ों को लेंगे। And to have those which can serve as good as basis of teaching other things coming before the latter. It will also make it much easier for us to keep track of what we have taught at any given point so that we can ex-, uh, know. अब यहाँ यही बताया जा रहा है कि इसमें हमें टीचर्स को एक जो है एक, एक तरह से ट्रैक मिल जाता है, एक रास्ता मिल जाता है कि आपको ऐसे ऐसे करके इसमें जो है पढ़ाते जाना है। What we can accept the peoples to have no difficulty with and what we should revise. इससे हमें दो चीज़ें पता हो जाएंगी कि हमें बच्चों को, पीपल्स को, अ, क्या पढ़ाएं तो उन्हें किसमें डिफ़िकल्टी नहीं हो रही है, और अगर डिफ़िकल्टी हो रही है तो हमें उन्हें कब रिवाइज करवाना है। But the structure approach will not provide the teacher with advice on how to present each new teaching point. चूँकि यहाँ पर हम शुरू से ही एक स्ट्रक्चर को फॉलो करते हैं तो एक नए टीचिंग पॉइंट को कैसे इंट्रोड्यूस करवाया जाए वो यहाँ पर नहीं पता चलता है, और ना ही ड्रिल्स को कंसोलिडेट यहाँ पर किया जाता है, ना ही रीडिंग मटेरियल ना रीडिंग एक्सरसाइज पर यहाँ पर फोकस दिया जाता है। तो कुल मिला के आज हम सबने जो है तीन स्ट्रक्चर, अ, एक दो मेथड और एक अप्रोच के बारे में पढ़ा है। नेक्स्ट वीडियो में हम जो है और भी, अ, जितने भी मेथड्स होंगे उनके बारे में जानेंगे। Thank you.